दिल्ली से इस वक्त एक खौबर है जहाँ पर करेंट लगने से आठ साल के बच्ची की मौत हो गई है जनरल स्टोर में रखे फ्रिज से बच्चा करेंट चपेट माया और फिलाल बच्चे के शव के साथ जो परिजन हैं वो दुकान के बाहर धरने पर बैठे हैं परिजन इनसाफ की मांग कर रहे हैं मौके पर पूलिस भी मौजूल है अब तक बच्चे का अंतिम संसकार नहीं किया गया है दिल्ली के इस्ट सागरपूर का ये मामला है इस्ट सागरपूर इलाके में करेंट लगने से आठ साल के बच्चे की मौत हो गई है शरत भारदवाज इस वक्त पर साथ जूड़ रहे हैं दिल्ली से इसी पर जादा जानकारी के साथ शरत सबसे पर बता है किन परिस्थित्यों में बच्चे की मौत हुई है जी मैं बताना चाहता हूँ कि एक आट साल का बच्चा है जिसका नाम राजन है वो यहीं पर जानों मुझूद हूँ घटना पर ठीक उसके सामने दुकान है और घर है वहाँ पर दुकान पर दूद लेने गया था और मेरे पीछे आप देख सकते हैं यह गोरव किराना स्टोर है यहीं से बच्चा दूद लेने आता है और बताया यह जा रहा है कि फिरिज के अंदर काफी दिनों से करंट आया हुआ था लेकिन जो दुकान मालिक है उसने कभी चेता नहीं है उस चीज को ठीक नहीं कराया ठीक है और कल यह साम 59ी नहीं प्रस कारें एन्ट काफ्ट आओ दूद लेने आता है और वह जब दूद मांगता है परिजन लेकर आते हैं लेकिन परिजन और यहां की निवासी जो लोग हैं वो बच्चे को निया जाने के लिए इस जनरल इस्टोर पर जो है बच्चे की डैड़ बोडी को रखर यहां धरने पर बैठ गिये रात बर और जो समर्थक थे वो जो है कैलासपुरी पालम रोड पर पर उन्होंने रास्ता जाम कर दिया पुलिस में सचों ऑसीपी आये थे मोके पर उन्होंने जाम तो खुळा दिया लेकिन रात बर जो है जनरल इस्टोर के सामने बच्चे की डैड़ बोडी को रखर लोग पर्दसन करते रहे मांग करते रहे और सुबा होते होते वोते अस जो मांग कर रहे हैं वो पुरा न्याय होगा जो कारवाई हो रही है क्योंकि अफायर धर्ज हो चुकी है और अभी कुछ देर पहले परिजन की डैड़ गोडी को लेके समसान घाट लेके गए हैं जांब बच्चे का अंतिम संसकार पुलिस की निगराई में प्या जाएगा कोई सेहमती बन पाई है क्योंकि मौवजे की मांग हो रही है तो प्रशासन क्या इसमें इंट्रवीन कर रहा है मौवजे को लेकर जो पूर्प सांसद है माबल मिस्रा वो आये हैं जो चेत्र के पार्शद है वो यहां पर मोजुद आये है उन परिवार से बैट के बात हुई है और जो है कही ना कहीं एक आर्थिक मदद की भी मांग की गई है परिजन जो है इस बात को लेकर इस ठिक है कि जब तक कोई मौज़ा नहीं दिया जाएगा बच्चे कंतिम संस्कार नहीं किया जाएगा करें क्योंकि जो लोगों कहना है कि परिवार का आरोब भी है पिछले कई दिनों से आपके दस दिन से जो है रीज में करंट आ रहा था जो भी यहां पर दुकनना समान लेने के लिए कोई आता था तो जैसे उसको चूदे ते कहते कि अंकल इसमें करंट है लेकिन कभी भी उ पूरी जानकारी के लिए इस बात चूद के लिए